जी तो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। आज की वीडियो में बात करेंगे चैप्टर नंबर 13 biochemistry की लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स के बारे में, बोर्ड के लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स के बारे में। So welcome to GS academy YouTube channel. तो प्यारे बच्चों, इस चैप्टर में से जो भी लॉन्ग आता है बच्चों के लिए काफ़ी इंटरेस्टिंग रहता है कि आखिर कौन से क्वेश्चन जो हैं, आपको पता है 9 बोर्ड्स हैं, वो पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले इंट्रोडक्शन दिया गया है, इसमें बहरहाल कोई लॉन्ग नहीं है। उसके बाद प्यारे बच्चों कार्बोहाइड्रेट्स के बारे में बताया गया। कार्बोहाइड्रेट्स में अगर हम इसकी कैटेगरीज देखें तो तीन होती हैं, मोनोसेक्राइड्स, ओलिगोसेक्राइड्स एंड पॉलीसेक्राइड्स। तो यहाँ पे जो लॉन्ग बन सकता है, आप कह लो कि जो कार्बोहाइड्रेट्स के करेक्टरिस्टिक्स हैं उनके ऊपर बन सकता है। बहरहाल ये मोनोसेक्राइड्स, ओलिगोसेक्राइड्स एंड पॉलीसेक्राइड्स, इसके ऊपर भी बात कंप्लीट पूछी जा सकती है, लेकिन आज तक जो है बहरहाल रिकॉर्ड है कि नहीं पूछी गई। तो जो लॉन्ग बनता है वो ज़्यादातर sources and uses of carbohydrates ही बनता है। तो ये बात आप सबने याद रखनी है, कार्बोहाइड्रेट्स के सोर्सेज, यूजेस जो हैं लॉन्ग क्वेश्चन के तौर पे पूछे जाते हैं। उसके बाद प्यारे बच्चों carbohydrates as a source of energy की बातें हैं, फिर डेक्सट्रोज ड्रिप्स की बातें हैं। फिर अगला टॉपिक स्टार्ट हो जाता है प्रोटीन्स। अब now you will ask sir protein से लॉन्ग क्या आ सकता है? तो डेफिनेटली प्रोटीन्स का टॉपिक भी इंटरेस्टिंग है, इंट्रोडक्शन अच्छा है, इसका लेक्चर ज़रूर लीजिएगा, मैंने इसके ऊपर बात की हुई है आपसे। तो इसमें भी जो है sources and uses of proteins board का फेवरेट लॉन्ग क्वेश्चन रहता है, लिहाजा सोर्सेज एंड यूजेस लाजमी आपने इनके पॉइंट्स को याद कर लेना है ताकि बोर्ड में आप लॉन्ग क्वेश्चन को इस चैप्टर में अच्छे तरीके से हल कर सकें। अगर हम आगे चलें तो एक और टॉपिक स्टार्ट हो जाता है, that is lipids. तो कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन्स, अब लिपिड्स आ गया। तो लिपिड्स में अब क्या लॉन्ग आ सकता है आपको? तो बहरहाल ये बड़ा फेवरेट शॉर्ट क्वेश्चन है <clears throat> जो आपको डायग्राम नज़र आ रही है, ट्राइग्लिसराइड है। तो what are triglyceride, तो ये आपको शॉर्ट आ सकता है। बहरहाल इसमें भी सोर्सेज एंड यूजेस आपको नज़र आ रहा है। आपको अगर सर सारे सोर्सेज एंड यूजेस के ऊपर ही आप लॉन्ग बताई जा रहे हो, इसके अलावा कोई लॉन्ग नहीं है यहाँ पे। तो प्यारे बच्चों यही फेवरेट तरीन क्वेश्चन रहता है बोर्ड का, तो that's why मैं आपको यही बता रहा हूँ। तो ये आपको उसका बकिया हिस्सा जो है वो नज़र आ रहा है। उसके बाद ये वेजिटेबल ऑयल्स क्या होते हैं, इसमें हाइड्रोजनेशन का टॉपिक है, फिर मार्जरीन क्या होती है, रेंसिड बटर क्या होता है, ये सवाल हैं शॉर्ट हैं। तो उसके बाद अब थोड़ा सा गुस्से की बात कर लेते हैं। अगर एग्जामिनर को आ जाता है गुस्सा तो फिर वो आपसे write a note on nucleic acids का लॉन्ग दफ़ा उसने पूछ लिया था, या कह लें आप write a note on DNA ये पूछ लिया था। तो बहरहाल इसको भी डीएनए को भी एज अ लॉन्ग क्वेश्चन आप याद करके जाइएगा।
और प्यारे बच्चों लॉन्ग क्वेश्चंस के जो नोट्स हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करके उनकी हेडिंग्स वगैरह बनी हुई हैं तो आप वहाँ से याद कर सकते हो। gs academy के प्लेटफॉर्म से अगर नोट्स डाउनलोड करोगे और बोर्ड में लिखोगे तो मैं गारंटी करता हूँ आपका एग्जामिनर नंबर नहीं काट सकेगा, क्योंकि मैं आपको प्रॉपर चैनल से प्रॉपरली रिव्यू करके सारे नोट्स जो हैं वो देता हूँ। बहरहाल अगला टॉपिक राइबोन्यूक्लिक एसिड आरएनए है, तो ये शॉर्ट के तौर पे रहता है। उसके बाद प्यारे बच्चों इंटरेस्टिंग सा टॉपिक आ जाता है, you know carbohydrate, lipid, proteins. अब न्यूक्लिक एसिड्स का टॉपिक था, अब ये हमारे पास टॉपिक है वाइटामिन्स आ जाता है। तो आखिर क्या लॉन्ग आ सकता है वाइटामिन्स के टॉपिक में से? तो प्यारे बच्चों इसमें ये वाला फिर वही आ जाएगी बात कि सर आप सोर्सेज एंड यूजेस के पीछे ही पड़े हुए हैं, तो आपको दोबारा sources and use of vitamins के नज़र आएंगे यहाँ पे। तो अगर ये आप सारा पैराग्राफ याद कर लेंगे तो इनफ हो जाएगा, जिसे आप source and uses of vitamins के ऊपर लिख सकते हैं बातें। चार नंबर का सवाल आ सकता है आपको बोर्ड में, एक लॉन्ग चार नंबर का होता है और एक लॉन्ग पाँच नंबर का होता है, तो ये भी बोर्ड का एक फेवरेट लॉन्ग क्वेश्चन बन सकता है, आया भी हुआ है। आगे फिर इंपॉर्टेंस ऑफ वाइटामिन्स की बातें की जाती हैं, तो इंपॉर्टेंस ऑफ वाइटामिन्स भी जो है एज अ लॉन्ग क्वेश्चन आपको पूछा जा सकता है। तो प्यारे बच्चों ये भी आपने लॉन्ग के तौर पे अच्छी तरह से याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद हो जाता है जी इख्तिताम, लेकिन the story is not ended, you know जाते जाते एंजाइम्स की यूजेस के ऊपर भी आपको लॉन्ग आ सकता है कि भाई एंजाइम्स की यूजेस पे लॉन्ग लिखें, write a commercial use of enzymes, तो आप ये लिख सकते हैं and that can make you better learner. तो मेरे ख्याल में मैंने कोई पाँच छः लॉन्ग बताए हैं इस चैप्टर में से, और आप ये याद कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके बोर्ड का लॉन्ग हंड्रेड परसेंट डन हो जाएगा। लेकिन अगर आप कहें कि सर ज़रा एक रिव्यू एक्सरसाइज के लॉन्ग क्वेश्चंस की तरफ भी हो जाए, तो देख लें what are the carbohydrates, how monosaccharides are prepared, give their characteristics, तो ये भी लॉन्ग के तौर पे आप याद कर सकते हैं। ओलिगोसेक्राइड्स की एक्सप्लेनेशन पूछ सकता है वो, बहरहाल ये आज तक लॉन्ग नहीं आया बोर्ड में। What are the polysaccharides and give their properties, तो ये भी अच्छा सवाल है लेकिन आज तक बोर्ड में नहीं पूछा गया। Explain the source and use of protein, ये आया हुआ है। Explain that amino acids are building blocks of protein, ये भी फिलहाल शॉर्ट क्वेश्चन में तो पूछा गया है, लॉन्ग में नहीं पूछा गया। Explain the source and use of lipids, तो ये लॉन्ग आया हुआ है बोर्ड में। Give the importance of vitamins, तो आपको भी मैंने बताया था नीचे जो कुछ पॉइंट थे वाइटामिन की इंपॉर्टेंस को लेकर, वो आया हुआ है बोर्ड में भी लॉन्ग आया हुआ है। इसके अलावा source use deficiency symptoms of water soluble vitamins के ऊपर बात कर लें तो ये भी आए हुए हैं। तो ये सारे आपके एक साइज़ के लॉन्ग क्वेश्चंस हैं। एंड आई होप सो कि आपको इस चैप्टर में लॉन्ग क्वेश्चंस के बारे में पता लग गया होगा। भी आपको थंबनेल नज़र आ रहा है, ये आपके नेक्स्ट वीडियोस की प्लेलिस्ट है, इसमें हमारे पास नेक्स्ट चैप्टर का है, that is chapter number 14, that is I think so the atmosphere. तो उसके बारे में जो है वो लॉन्ग आपको बताएंगे। और जाते हुए चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर लाजमी कीजिएगा ताकि उनको भी इस चैप्टर के लॉन्ग क्वेश्चंस पता लग जाएं। और मेरी नेक्स्ट वीडियो के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक्स हैं, आप उस पर क्लिक कर लें, या अभी थंबनेल नज़र आ रहा है उस पर क्लिक कर लें, या आई बटन आ रहा है उस पर क्लिक कर लें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो भी मिल जाए। सो अपना ख्याल रखिएगा, अल्लाह हाफ़िज़।